दिल वालों के शहर दिल्ली यूं तो चांदनी चौक की तंग गलियों से लेकर इंडिया गेट के टूरिस्ट स्पॉट के लिए फेमस है, लेकिन दिल्ली की भव्यता यहीं ख़त्म नहीं होती है। कुतुब मीनार, जामा मस्जिद, लोटस टेम्पल, अक्षरधाम मंदिर जैसे इमारतें खड़ा करने के बाद अब दिल्ली में एक टावर का निर्माण किया गया है। आपको बता दें कि ये टावर कोई ऐसी वैसी टावर नहीं है, बल्कि एक स्मॉग टावर है जो कि दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण से छुटकारा पाने में मदद करेगी। नमस्कार, मैं शिवांजलि और आप देख रहे हैं The Fullvolume. दिल्ली में एयर पॉल्यूशन सबसे अहम समस्याओं में से एक है। दिल्ली वासियों को हर साल सर्दियों में स्मॉग का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण उन्हें दम घोटने वाले हवा में जीने के लिए मजबूर होना पड़ता है। लेकिन दिल्ली सरकार ने एयर पॉल्यूशन के खिलाफ एक कदम उठाते हुए स्मॉग टावर का निर्माण करवाया है। देश की राजधानी दिल्ली में स्मॉग टावर लगा है, जिसका उद्घाटन दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किया। प्रदूषण के खिलाफ जंग को और तेज करने के लिए कनॉट प्लेस में यह स्मॉग टावर बनवाया गया है, जो कि देश का पहला स्मॉग टावर है। 20 करोड़ रुपए की लागत से बना यह स्मॉग टावर दूषित हवा को अपने अंदर खींचेगा और साफ हवा को छोड़ेगा। यही नहीं, यह स्मॉग टावर करीब 24 मीटर ऊंचा है, जिसकी क्षमता 1000 क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड की है, यानी कि ये काफ़ी तेज़ी से आसपास की हवा को साफ करता है। दिल्ली कैबिनेट ने इस स्मॉग टावर को अक्टूबर 2020 में एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में मंजूरी दी थी, लेकिन कोरोना महामारी के कारण इसे बनाने में देरी आ गई। इस स्मॉग टावर को बनाने में अमेरिका से आयात की गई एक खास तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। अब आइए चलते हैं और जानते हैं कि क्या होता है ये स्मॉग टावर और कैसे करता है ये काम। सीधे सीधे शब्दों में कहें तो स्मॉग टावर एक बड़ा एयर प्यूरिफायर होता है। इसमें पंखे लगे होते हैं जो प्रदूषित हवा को अंदर खींचती है और फिर उसे फिल्टर करके साफ हवा बाहर निकाल देती है। आमतौर पर इन टावर्स में अंदर एयर फिल्टर्स के कई लेयर होते हैं जिनसे हवा गुजरती है और ये हवा को फिल्टर करते जाती है। ये फिल्टर्स और अदर इक्विपमेंट्स हवा से कार्बन और धूल कणों को अलग कर उसे शुद्ध करती है, फिर इनसे शुद्ध हवा आसपास के वातावरण में फैल जाती है। आपको बता दें कि यह स्मॉग टावर एक खास तरह की टेक्नोलॉजी, जिसे आयनाइजेशन टेक्नोलॉजी कहा जाता है, पर काम करती है। इस स्मॉग टावर को खुली जगहों पर लगाया जाता है। इस स्मॉग टावर परियोजना पर आईआईटी दिल्ली और आईआईटी बॉम्बे ने साथ मिलकर काम किया है। पूरी दुनिया ने पिछले कुछ सालों से अपनी एयर क्वालिटी में बड़ी गिरावट देखी है। ऐसे में दिल्ली, जो देश भर के सबसे प्रदूषित शहरों में से एक है, के लिए ये ज़रूरी हो गया है कि ऐसे स्मॉग टावर का निर्माण किया जाए। इसके साथ ही दिल्ली के आनंद विहार में केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया एक और 25 मीटर लंबा स्मॉग टावर 31 अगस्त तक चालू होने की उम्मीद है। दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया ये दोनों smog tower Tata projects limited द्वारा बनाए गए हैं।
इस smog tower project को एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में मंजूरी मिली है और अगर यह प्रोजेक्ट सफल रहा तो दिल्ली में ऐसे और भी स्मॉग टावर लगाए जाएंगे। जाहिर सी बात है कि अगर देश में ऐसे और स्मॉग टावर लगाए गए तो हमारे देश को जल्द ही एयर पॉल्यूशन से निजात मिलेगा और साथ ही हमें सांस लेने के लिए शुद्ध हवा भी मिलेगी। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें The Fullvolume. धन्यवाद।